नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप free fire मैक्स गेम को जो है खेलते हैं और उसके अंदर आपको जो है माइक से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, आपकी आवाज़ जो है सामने वाले पर्सन के पास नहीं जाती है, माइक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है अगर, तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे आप सॉल्व कर पाएंगे free fire मैक्स गेम के अंदर। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हमें सॉल्व करने हैं जो माइक की प्रॉब्लम है। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना होगा। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपनी गेम को सर्च कर लेना है। free fire गेम थी जो, उसको यहाँ पर सर्च करेंगे, या तो आप ऊपर सर्च कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली। तो यहाँ पर आ चुकी है, इसको ओपन करते हैं। यहाँ से ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको ये देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर आपको परमिशंस वगैरह देखने को मिल रही हैं। परमिशन पर क्लिक करिएगा। परमिशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा माइक्रोफोन, ये देख सकते हैं not allowed. अभी यहाँ पर जो है परमिशन not allowed है, तो यहाँ पर आकर आपको allow only while using this app कर देना है। यहाँ पर करने के बाद आपको बैक आ जाना है। सिर्फ ये काम करना होगा और आप चेक करेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है माइक्रोफोन से रिलेटेड, माइक से रिलेटेड, वो सॉल्व हो जाएगी। तो आप फिर से देख लीजिएगा, ऐप परमिशन में आइएगा और माइक्रोफोन जो है मेरा अलाउ हो गया है। तो ये काम आप ज़रूर से कर लीजिएगा। Then उसके बाद सेकंड काम आपको क्या करना है, अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है, free fire गेम को ओपन कर लेना है। डायरेक्टली मैंने इसको ओपन कर लिया है। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ओपन कर लिया है। ऊपर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सेटिंग पर आप क्लिक कर लीजिएगा। तो सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर ये ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। आप राइट साइड, आप लेफ्ट साइड में आप देखेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है साउंड। साउंड पर आपको क्लिक कर देना है। साउंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वॉइस देखने को मिल रही है, ये आप देख सकते हैं, ये वॉइस का ऑप्शन है। तो वॉइस के ऑप्शन में जाकर इसको जो है आप फुल कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए फुल मैंने कर दिया है। अगर आप यहाँ पर फुल नहीं करेंगे तो आपको ये वॉइस माइक से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसको यहाँ पर फुल रखिएगा। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ फुल रखना है और यहाँ से आ जाना है बैक। यहाँ से ये सेटिंग आपकी ख़त्म हो जाती है गेम के अंदर से। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही थी तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। अब इसके बाद आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद आपको जो है मोबाइल की सेटिंग में आना होगा, यहाँ पर अबाउट फ़ोन में, और यहाँ पर आपको चेक करना है अगर आपको आपके सॉफ्टवेयर से रिलेटेड यहाँ पर अपडेट आया है तो वहाँ पर जो आपको चेक करना और अपने जो है वर्ज़न को यहाँ पर अपडेट कर लेना है। अपने मोबाइल को वर्ज़न को यहाँ पर अपडेट करना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल के वर्जन को अपडेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। Then उसके बाद अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फाइनली आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलता है हॉटस्पॉट का ऑप्शन।
तो हॉटस्पॉट से आप एक बार कनेक्ट होके देख लीजिएगा, ठीक है। आपको हॉटस्पॉट से एक बार कनेक्ट होना है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये हॉटस्पॉट का ऑप्शन है। तो यहाँ से आप हॉटस्पॉट से कनेक्ट होकर देख लीजिएगा, किसी के भी वाईफाई से भी आप कनेक्ट होकर देख सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइस, बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.